हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका आपके अपने चैनल नॉलेज ऑफ लॉ में। आज हम आपको अनुच्छेद चौदह के वर्गीकरण के बारे में बताएँगे, जो कि विधि के समान समता का अर्थ बताती है। अनुच्छेद चौदह वर्गीकरण की अनुमति देता है, किंतु वर्ग विधान का निषेध करता है। इससे ये स्पष्ट होता है कि राज्य द्वारा व्यक्तियों अथवा वस्तुओं के वर्गीकरण की शक्ति पर केवल एक ही निबंधन है और वह ये है कि वर्गीकरण अयुक्तियुक्त और मनमाना ना हो। अब हम आपको अनुच्छेद चौदह को विस्तार पूर्वक बताते हैं, जो कि इस प्रकार है। विधि के समान समता का अर्थ ये नहीं है कि प्रत्येक विधि सामान्य प्रकृति को हो तथा एक ही विधि सभी व्यक्तियों पर समान रूप में लागू की जा सकती हो, क्योंकि सभी व्यक्ति प्रकृति, योग्यता या परिस्थितियों से एक ही स्थिति में नहीं हैं। व्यक्तियों के विभिन्न वर्गों की आवश्यकताएँ प्राय भिन्न भिन्न व्यवहार अपेक्षा की भिन्न भिन्न व्यवहार की अपेक्षा करती है, इसलिए भिन्न भिन्न व्यक्तियों और स्थानों के भिन्न भिन्न विधि होनी चाहिए। वस्तुतः असमान परिस्थितियों में रहने वाले लोगों के लिए एक ही विधि लागू करना असमानता होती है। अतः युक्तियुक्त वर्गीकरण अपेक्षित नहीं वरन वरन आवश्यक भी है। यदि आपको हमारा चैनल पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए। हमारी वीडियो पूरी देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।